अक्सर हर गर्भवती माता को और उनके परिवार को ये सवाल अवश्य अपने दिमाग में आता है कि आखिर क्यों गर्भवती का सी सेक्शन यानी कि cesarean किया गया। जब कोई माँ गर्भवती बनती है तब से उनके मन में कई कोने में ये सवाल ज़रूर उठता है कि मेरी नॉर्मल डिलीवरी होगी या सी सेक्शन। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि सी सेक्शन होने के कौन-कौन से कारण हो सकते हैं और किन वजह से डॉक्टर गर्भवती का सी सेक्शन करते हैं। ऐसे में कुछ कारणों पर अगर हम नज़र डालें तो सबसे पहला कारण है कि पहली डिलीवरी cesarean. जिन माताओं ने पहले बच्चे का जन्म सी सेक्शन से करवाया हो उनको दूसरी बार भी cesarean करने के लिए सलाह दी जाती है। ज़्यादातर महिलाओं का पहली बार अगर सी सेक्शन होता है तो उनका दूसरा बेबी भी सी सेक्शन के द्वारा ही आता है। दूसरा कारण है जुड़वा बच्चे। एक से ज़्यादा बच्चे हो तो माता के लिए नॉर्मल डिलीवरी मुश्किल है, इसीलिए cesarean ही सबसे अच्छा उपाय है। तीसरा कारण है बालक की स्थिति। गर्भ में बच्चे का सिर अगर ऊपर और योनि की तरफ उनके पैर हो, यानी कि अगर कोई बच्चे की ब्रीच पोजीशन होती है माता के गर्भ में या फिर हॉरिजॉन्टल पोजीशन में बच्चा रहता है, तो इस स्थिति में भी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है। डॉक्टर के ना चाहने के बावजूद भी गर्भवती का सी सेक्शन करना पड़ता है। उनके बाद चौथा जो कारण है वो है बच्चे का वज़न। नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर गर्भस्थ शिशु का वजन दो किलोग्राम से कम हो तो बच्चे के लिए जोखिम होता है, और अगर बच्चे का वजन 3.5 किलोग्राम से ज़्यादा हो तो ये भी माता को बहुत मुश्किल देता है। इस स्थिति में भी सी सेक्शन ही करना पड़ता है। ज़रूरी नहीं है कि साढ़े तीन के जी का बच्चा सी सेक्शन से ही आए, कई बार इनमें नॉर्मल डिलीवरी के भी चांस रहते हैं। उनके बाद का जो कारण है वो है भ्रूण संकट। प्रसव संबंधी जटिलताएं, जैसे आपका बच्चा पर्याप्त ऑक्सीजन नहीं ले रहा है, हार्ट बीट कम हो जाना, कई बार कुछ जन्म दोष जैसे मस्तिष्क या जन्मजात हृदय रोग वाले शिशुओं को नॉर्मल प्रसव की जटिलताएं को कम करने के लिए डॉक्टर cesarean ही चुनते हैं। ऐसे में cesarean बेस्ट ऑप्शन होता है। उनके बाद का जो कारण है प्लेसेंटा की समस्या। गर्भ में बच्चे के गले के आसपास नाल आ जाती है या किसी माता को प्लेसेंटा प्रीविया की समस्या होती है, जिसमें नाल गर्भावस्था ग्रीवा यानी कि सर्विक्स को ढक देती है। इस वजह से भी सी सेक्शन ही बेहतर उपाय है, क्योंकि अगर टाइम पे सी सेक्शन नहीं किया जाता है तो ये बच्चे और गर्भवती माता दोनों के लिए रिस्क साबित हो सकता है। उनके बाद का जो कारण है वो है माता के स्वास्थ्य की स्थिति। यदि माता को कोई बीमारी हो जैसे कि हृदय रोग, उच्च रक्तपात या गर्भकालीन मधुमेह यानी कि डायबिटीज, तो डॉक्टर उन महिलाओं को भी सिजेरियन के माध्यम से ही प्रसव करने की सलाह देते हैं। उनके बाद का जो कारण है वो है मेकोनियम। जब बच्चा पेट में गंदा पानी यानी कि मल मूत्र छोड़ देता है, जिसे मेकोनियम कहते हैं, कभी-कभी बच्चा उसे निगल भी जाता है, तो इस स्थिति में भी तुरंत ऑपरेशन करके बच्चे की जान बचाई जा सकती है। ऐसे में डॉक्टर को सी सेक्शन ही करना पड़ता है। उनके बाद का जो कारण है वो है माता की हाइट कम होना। कई बार ऐसा होता है कि छोटे कद वाली महिलाओं की कूल्हे की हड्डी छोटी होने के कारण बच्चे की नॉर्मल डिलीवरी होना मुश्किल हो जाता है, तब सी सेक्शन ही सूचित किया जाता है। ऐसे में डॉक्टर सी सेक्शन की ही सलाह देते हैं। उनके बाद का जो आखिरी कारण है वो है एमनियोटिक द्रव्य का बहाव। इस द्रव्य का बहाव समय से पहले होना मतलब कि गर्भनाल को संकुचित कर देता है या आपके बच्चे को ऑक्सीजन से वंचित कर देता है। ऐसे में बच्चे का जीना भी मुश्किल हो सकता है। इस कारण भी माता और बच्चे की तंदुरुस्ती के लिए सी सेक्शन डिलीवरी ही सही उपाय होता है। इन सारे कारणों के कारण डॉक्टर गर्भवती का सी सेक्शन करते हैं। आशा रखती हूँ कि आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। धन्यवाद।